बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं लोकतांत्रिक राजनीति, जिसके अंतर्गत हम लोग अध्ययन कर रहे हैं लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों। इसके अंतर्गत अब तक हम लोगों ने लोकतंत्र का अर्थ और इसकी एक सरल परिभाषा को घड़ा था। इसके साथ ही हमने लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताओं के बारे में अध्ययन किया था और लोकतंत्र के गुण और अवगुणों के बारे में चर्चा की थी। आज हम लोग अध्ययन करने जा रहे हैं लोकतंत्र का वृहत्तर अर्थ, यानी लोकतंत्र अपने विशाल अर्थ के अंतर्गत क्या है। क्या लोकतंत्र वास्तव में आदर्श मात्र ही है या लोकतंत्र ऐसे कुछ व्यवहारिक पहलू भी रखता है, व्यवहारिक पक्ष भी रखता है जिसके जो इसके अर्थ को समझाने में हमारी और अधिक मदद करता है। बच्चों, आपके सामने एक बोलती हुई तस्वीर है जो भारत की आज़ादी की स्वर्ण जयंती पर प्रकाशित की गई थी और इसके अंतर्गत दर्शाए गए हैं भारत के प्रमुख शासकों की तस्वीर और यह बैठा हुआ लाचार और बेबस मतदाता जो विचार कर रहा है कि क्या भारत में लोकतंत्र केवल आदर्शों की स्थापना करने के लिए, यानी unity, democracy, secularism, equality, liberty, इन सब की स्थापना करने के लिए ही अपनाया गया था, या फिर हमारे देश में जो भ्रष्टाचार है, गरीबी है, भुखमरी है, बेरोजगारी है, इनका निजात पाने के लिए भी कोई समाधान खोजने का प्रयास होना चाहिए। क्या लोकतंत्र आदर्श रूप में ही होना चाहिए? और आज हमारे देश की ऐसी अवस्था है, इसका कारण क्या है? यह प्रश्न चिन्ह है लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था के लिए। बच्चों, लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था के अंतर्गत मुख्य रूप से जो आज प्रचलित रूप है वह है लोकतंत्र का प्रतिनिधित्वात्मक रूप, जिसके अंतर्गत मतदाता अपने प्रतिनिधि का बहुमत के आधार पर चयन करते हैं और यह प्रतिनिधि शासन के प्रमुख फैसलों का, प्रमुख निर्णयों का आधार होता है, यानी निर्णय करता होता है। यानी जनता स्वयं शासन न करके अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन का संचालन करती है। इसके प्रमुख रूप से दो कारण है। पहला कारण है आधुनिक लोकतांत्रिक देशों के अंतर्गत जनसंख्या का बाहुल्य, यानी जनसंख्या की अधिकता होने के कारण इस विशाल जनसंख्या को कहीं भी एक जगह पर एकत्रित नहीं किया जा सकता और एक जगह एकत्रित कर करके शासन व्यवस्था के निर्णय या फैसले ले पाना संभव नहीं है। दूसरा कारण है लोकतांत्रिक देशों में रहने वाली जनता की इच्छा शक्ति, वह उनकी योग्यता और उनका कौशल, इनके अभाव के कारण भी लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था का प्रत्यक्ष रूप यानी स्वयं अपना शासन का संचालन जनता नहीं कर पाती है। तो प्रतिनिधित्वात्मक शासन व्यवस्था के मुख्य रूप से दो कारण हुए अपनाने के। पहला कारण है जनसंख्या की अधिकता और दूसरा कारण है नागरिकों की इच्छा शक्ति और योग्यता और कौशल का अभाव। इसी के आधार पर शासन व्यवस्था के लोकतांत्रिक रूप को दो भागों में विभाजित किया जाता है, यानी जब लोकतंत्र उत्तम रूप में और लोकतंत्र सामान्य रूप में किस रूप में होता है, इसका मुख्य कारण यह नागरिकों की भूमिका के आधार पर।
लोकतंत्र वह एक प्रक्रिया है जिसमें प्रभावित व्यक्ति, चाहे वह कितना ही शक्तिशाली हो और चाहे वह कितना ही निर्बल हो, यदि सक्रिय रूप से भाग लेता है तो वह प्रक्रिया वास्तव में लोकतांत्रिक प्रक्रिया कहलाती है। लोकतंत्र एक जीवन शैली है जिसमें प्रभावित पक्ष यदि सक्रिय रूप से शासन में भाग लेता है या उस प्रक्रिया में भाग लेता है तो उस प्रक्रिया की सफल होने की गारंटी होती है। लोकतंत्र न केवल एक शासन व्यवस्था का ही रूप होता है, अपितु यह हमारे जीवन के प्रत्येक क्षेत्र से संबंधित होता है, चाहे परिवार हो, शिक्षण संस्था हो या कोई क्लब हो या संगठन हो, किसी भी क्षेत्र से संबंधित होता है। जैसे कि परिवार, परिवार के अंतर्गत लिए जाने वाले प्रमुख फैसले न केवल पिताजी के द्वारा, अपितु उसमें यदि आपकी भागीदारी समान रूप से है तो यह परिवार कैसा है, लोकतांत्रिक परिवार है। इसी प्रकार से कक्षा कक्ष के अंतर्गत लिए जाने वाले निर्णय न केवल अध्यापक या अध्यापिका द्वारा, अपितु इसमें छात्रों की भी सक्रिय भूमिका होती है, तो यह कक्षा कक्ष का वातावरण कैसा हुआ, लोकतांत्रिक। तो कह सकते हैं कि लोकतंत्र एक जीवन शैली होता है और यह जीवन के प्रत्येक क्षेत्र को प्रभावित करती है और प्रत्येक व्यक्ति को प्रभावित करती है। अतः प्रत्येक व्यक्ति को इस प्रक्रिया के अंतर्गत, इस जीवन शैली के अंतर्गत भाग लेना चाहिए और अपनी सक्रिय भूमिका का निर्वहन करना चाहिए। लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के भविष्य के लिए या उसकी पूर्ति के लिए कुछ आदर्शों का निर्धारण कर लिया जाता है और उन आदर्शों की प्राप्ति के लिए कुछ साधनों का प्रयोग किया जाता है। जैसे निर्धारित आदर्शों के अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को जब तक भरपेट खाना नहीं मिलेगा तब तक उसके लिए लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था एक सपना है, क्योंकि वह फैसलों में भाग नहीं लेगा, वह निर्णय प्रक्रिया में भाग नहीं लेगा, क्योंकि उसकी इच्छा ही नहीं है। उसकी इच्छा क्या है? पेट भरने की है, भोजन प्राप्त करने की है। यानी लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था तब अधिक सफल हो सकती है जब उस शासन व्यवस्था के द्वारा निर्धारित किए गए मूलभूत आदर्शों की प्राप्ति व्यवहार में होने लगे। यानी समानता का आदर्श तो अपना लिया गया और एक व्यक्ति के पास इतना पैसा है कि वहाँ बिल्लियों की शादी हो रही है और एक व्यक्ति के पास इतना ही पैसा नहीं कि वह अपनी बेटी की शादी कर सके। यानी मूलभूत जो इतना अंतर है वह वास्तव में लोकतंत्र के आदर्शों को, लोकतंत्र के मूल्यों को प्राप्ति के मार्ग में अवरोधक का कार्य करता है। तो वास्तव में लोकतंत्र कब होगा? जब सभी लोगों की मूलभूत आवश्यकताएं, यानी उनके जो आवश्यक संसाधन है, आधारभूत संसाधन है, उनकी प्राप्ति हो, लोगों में लोकतंत्र के लिए समझ हो, इसके लिए आवश्यक है सभी लोगों को बुनियादी शिक्षा प्रदान की जाए, प्रत्येक व्यक्ति को शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी हो, यानी प्रत्येक व्यक्ति को सूचना का और प्रसारण का अधिकार प्राप्त हो, तब यह संभव हो सकेगा और तभी जाकर कोई व्यक्ति लोकतंत्रात्मक प्रक्रिया में निर्णय लेने या फैसले की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर सकता है। यानी लोकतंत्र वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति सक्रिय जितना अधिक होगा, लोकतंत्र की सफलता की गारंटी भी उतनी ही अधिक होगी। लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था यदि लोकतांत्रिक प्रक्रिया से गुजरती है तो वह लोकतंत्र का सुदृढ़ निर्धारण करती है। इसमें केवल शासकों ही नहीं, नागरिकों की कामकाज की शैली पर भी लोकतंत्र का भविष्य निर्धारित होता है। तो हम लोग यह कह के पल्ला झाड़ दें कि हम लोगों ने शासकों का निर्वाचन कर लिया है, प्रतिनिधियों का निर्वाचन कर लिया है, तो अब उनके द्वारा शासन का संचालन क्या सही किया जाए। नहीं, जब तक हम सजग नहीं होंगे, जब तक नागरिक लगातार सतर्क नहीं होंगे, तब तक शासन व्यवस्था का संचालन सही प्रकार से नहीं हो सकता। और यह किसी भी लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था के लिए तो मूलभूत आवश्यकता है। नागरिक जिस रूप से सक्रिय भागीदारी का निर्वहन करेंगे और उसी रूप में उत्तम लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था का निर्माण होगा। कहा भी गया है कि लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था लोगों की न्यायप्रियता पर आधारित होती है, यानी लोगों की न्यायप्रियता लोकतंत्र को संभव बनाती है और लोकतंत्र को आवश्यक बनाती है अन्याय के प्रति लोगों का रुझान। यानी जब लोग वास्तव में स्वतंत्रता, समानता जैसे लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए खुद अधिक सक्रिय होने लगेंगे तो लोकतंत्र को प्राप्त करना यानी उत्तम लोकतंत्रात्मक व्यवस्था स्थापित करना आसान हो जाएगा। इस तरह से बच्चों आज हम लोगों ने चर्चा की लोकतंत्र के वृहत्तर अर्थ की, जो वास्तव में लोकतंत्र को सामान्य नहीं अपितु उत्तम लोकतंत्र बनाता है, जिसमें नागरिकों की यदि सक्रिय भागीदारी जोड़ दी जाती है। आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग लोकतंत्र की इस टॉपिक से संबंधित प्रश्नोत्तरी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।